स्वास्थ और संदरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्तिया और सांधरिया करता है जिस कारण बालो तक सही पोशन पहुचता है जिससे बाल हेल्दी बने रहते हैं रोज मेरी और नारियल तिल को साथ मिलाकर लगाने से बालो की कई समस्याओं को जड़ से खत्म किया जा सकता है बालो में रोज मेरी के साथ नारियल तिल का पैक लगाने से बालो की कुदरती तोर पर कंडिशनिंग हो जाती है, जिससे बाल रूखे और पेजान नहीं दिखते हैं, साथी बालो में प्राकृतिक चमक भी आने लगती है वीक में दो से तीन दिन बालो में रोज मेरी के साथ नारियल तिल लगाने से स्केल्प इंफेक्शन, डैन्रफ, खुजली जैसे समस्याएं आसानी से दूर हो जाती है रोज मेरी जहां एंटी ऑक्सिडन्ट प्रोपर्टिस से भरपूर होता है, तो वही नारियल तिल में एंटी ऑक्सिडन्ट, एंटी फंगल, एंटी बैक्टिरियल, और फेटी एसेट जैसे पोशक तब प्रचूर मात्रा में पाए जाता है जो बालों की हिल्प को पहतर बनाय रखने में मदद करता है देखा जाए तो रोज मेरी और नारियल तिल दोनों को अलग-अलग भी इस्तिमाल में लाय जा सकता है लेकिन जब दोनों को एक साथ मिलाकर लगाय जाता है तो फाइदा कई गुड़ा जादा देखने को मिलता है तो फेर रोज मेरी और नारियल तिल को अपने बालों में कैसे अपलाई करना है इसके बारे में जाने के लिए बने रेस वीडियो के साथ इसके लिए क्लैडल में एक चमच रोज मेरी ले ले इसके बाद इसमें तीन से चार चमच नारियल तिल डाल दे इसके बाद गैस ओन करके इसे कुछ दिर के लिए दीमी आज पर पकाए जब यह अच्छे से पक जाए तब गैस बंद करके इसे ठंडा होने के लिए रख दे जब यह पूरी तरह से ठंडा हो जाए तब इसे किसी ए टाइट कंटेनर में भर कर इस्टोर कर ले अब यह रोज मेरी और नारियल तिल का पैक इस्तमाल में लाने के लिए तयार हो चुका है इसे वीक में दो से तीन बार इस्तमाल करने से बहतर रिजल्ट देखने को मिलते हैं रोज मेरी और नारियल तिल से बना पैक बालो के लिए काफी फाइदेमन माना जाता है नियमित इसके इस्तमाल से हेर फॉल की प्रॉब्लम दूर हो जाती है, बालों की ग्रोथ में अजाफा होने लगता है, साथी बाल सिल्की, सौफ और बॉंची दिखने लगते हैं तो फिर आज आपने इस वीडियो में रोज मेरी के साथ नारियल दिल यानि कोकोनट ओल लगाने के कुछ बहतरिन फायदों की बारे में जाना आशा है आपको हमारे ये वीडियो अवश्य ही पसंद आया होगा हमारे नए-ने स्वास्ति और संदरी संबंधी जानकारियों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा हमारे वीडियो पसंद आई होते से लाइक और शेर चरूर करें ताकि इसी तरह हम नए-ने जानकारियां आप तक पहुचाते रहें दानिवाद